सेक्स के दौरान यदि आप कुछ बुनियादी गलती करते हैं तो आपको फिर PENILE CANCER हो सकता है, आपको लिंग का कैंसर हो सकता है। आ, कुछ लोगों को मैंने देखा है कि आ, वो बड़े लापरवाह होते हैं। यदि आपके penis पे कोई रेड पैच है, आपको कोई कट का निशान दिखता है, या आपको ब्लीडिंग होती है, या आपको डिस्कलरेशन होता है, या आपको पेन होता है, या आपको इचिंग होता है, या फिर आपको कोई दाना है, तो आपको इमीडिएटली उसको देखने की ज़रूरत है, सेक्स को स्टॉप करने की ज़रूरत है और इन सिम्टम्स को डॉक्टर के साथ डिस्कस करने की ज़रूरत है। क्योंकि बेसिक ये देखा गया है कि PENILE CANCER को रोका जा सकता है, एट्टी परसेंट लोगों को हम इस कैंसर से बचा सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। और मैक्सिमम केसेस में यदि फर्स्ट स्टेज में लोग डॉक्टर के पास पहुँचें, अपने सिम्टम्स को बताएँ और एक सही डायग्नोसिस बने, तो इसका इलाज भी संभव है और इसको पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। लेकिन बुनियादी बात यह है कि लोग अपने सिम्टम्स को नहीं पहचानते हैं, उस चेंज को नहीं देखते हैं, हाइजीन का, क्लीनिंग का ध्यान नहीं रखते हैं और एक कंटिन्यूसली उसको एक एलर्जी मान के या फंगस मान के या गंदगी से कोई दाना हो गया होगा, क्योंकि थोड़ा सा लोग अपने सेक्स ऑर्गन्स के बारे में डिस्कस करने में या चेंज के बारे में डिस्कस करने में एक टैबू है, एक हीन भावना है, कहीं ना कहीं उससे हमें बाहर निकलने की ज़रूरत है। तो अब हम आज बात ये करेंगे कि PENILE CANCER क्यों होता है, उसको समझा कैसे जाए और उसको कैसे रोका जाए और फिर उसका क्या इलाज है। मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. Channel को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और कमेंट्स करिए। तो आ, सबसे पहली बात यह है कि आप कॉन्डम का यूज़ करें। कॉन्डम का यूज़ बहुत हेल्पफुल है। आ, उससे न केवल हमें एक प्रोटेक्शन मिलता है, बल्कि उससे हमें एक अच्छा कॉन्फिडेंस भी हम सस्टेन करते हैं सेक्स के दौरान। क्योंकि बहुत सारे लोग आजकल हमने देखा है कि बहुत डिप्रेस्ड होते हैं, एक्स वाई जेड थॉट उनके दिमाग में चल रहा होता है कि मुझे एक्स वाई जेड बीमारी तो नहीं है, बीमारी तो नहीं हो जाएगी। और आप यदि रिलायबल ट्रस्टेड पार्टनर के साथ नहीं हैं तो फिर आप कॉन्डम का यूज़ करिए, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। अब दूसरे लेवल पे बात आती है कि यदि कोई सिम्टम्स आपको दिखाई देता है, syphilis, sexual transmitted disease, H I V से संबंधित या हर्पीज, यदि ऐसा कुछ है आपको, इस तरह का कोई भी सिम्टम्स आपको है, तो इमीडिएटली आप सेक्स को स्टॉप करिए और पहले अपना आप ट्रीटमेंट लीजिए, क्योंकि ना केवल इससे आपके जीवन को खतरा है बल्कि आपके पार्टनर के जीवन को भी खतरा है। जनरली ये जो PENILE CANCER है इसके पीछे रीज़न है unprotected sex, without condom sex करना, मल्टीपल पार्टनर के साथ एक्सपोज होना, अपने सिम्टम्स को सप्रेस करना बाय medicine, प्लस जो आपका इम्यूनिटी वाला पार्ट है वो इसमें भी शामिल है, क्योंकि अब यदि आपको इम्यूनिटी बहुत कम कम लेवल पे है, यदि आप इम्यूनिटी आपकी कंप्रोमाइज्ड है तो फिर आपको इस तरह के इन्फेक्शंस का रिकरेंस भी ज़्यादा होता है और होने की संभावना भी बढ़ जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनको हमें ध्यान रखना है। दूसरा होता क्या है इसमें कि कई बारी हमें कुछ डिस्चार्ज, कुछ संकेत मिलते हैं, लेकिन हम कोई कॉल नहीं देते, हम उसको नहीं रोकते। फर्स्ट स्टेज में सिम्टम्स को समझिए, फिजिशियन के पास जाइए, डायग्नोसिस बनवाइए, उसका ट्रीटमेंट लीजिए। इसको ठीक किया जा सकता है, इसको कम्प्लीटली ठीक किया जा सकता है। जितने भी हमारे सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज़ हैं उसमें अब एचआईवी तो कम हो रहा है लोगों को, लेकिन पेनाइल पेनाइल कैंसर और सिफेलिस का जो केस नंबर है वो डे बाई डे बढ़ रहा है। तो उसका रीज़न केवल यही है। दूसरा, आप penis को प्रॉपरली क्लीन करिए, जो penis पे आपकी कवरिंग मसल्स हैं, जो लेयर है, जो खाल है, उसको पीछे करिए और प्रॉपर उसको क्लीन करिए। आप बीटाडिन, पोवाइडीन, आयोडीन जो सॉल्यूशन है उससे क्लीन कर सकते हैं, या आप नॉर्मल जो साबुन यूज़ करते हैं उससे भी आप क्लीन कर सकते हैं। और आफ्टर सेक्स आप अपने penis को अच्छे से क्लीन ज़रूर करें और क्लीनिंग का बहुत ध्यान रखें। और इन सिम्टम्स में से यदि कोई संकेतिक सिम्टम्स आपको दिखता है, कोई चेंज दिखता है, तो इमीडिएटली आप डॉक्टर को दिखाएं और इससे डरने की या घबराने की या परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस तरह के चेंज के साथ सेक्स को एग्जीक्यूट ना करें, इमीडिएटली कॉल दें। Thank you very much and take care yourself.